आज हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी फेमस पंजाबी डिश जिसका नाम है कढ़ाई पनीर। इसे आप अक्सर रेस्टोरेंट में खाते हैं, लेकिन इसे अब आप घर में भी बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। झटपट से बनने वाली इस कढ़ाई पनीर की recipe को आप जब मन चाहे तब बना लीजिए।
तो चलिए इसकी recipe को चुटकी में बनाते हैं। मैं आपके लिए हमेशा नई नई रेसिपीज़ लेकर आती हूँ। अगर आप मुझे सब्सक्राइब करके सपोर्ट करेंगे तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा।
तो कढ़ाई पनीर बनाने के लिए सबसे पहले पैन में डालते हैं butter. तो लगभग एक टेबलस्पून मैंने butter लिया है। Butter को थोड़ा सा मेल्ट कर लेंगे। वैसे तो आप यहाँ पे चाहें तो ऑयल का भी यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पे ये देखिए butter मेल्ट हो गया है। अब इसमें हम डालते हैं paneer के pieces. तो यहाँ पे मैंने लगभग 400 ग्राम paneer के pieces लिए हैं और इस तरीके से छोटे क्यूब में कट किया है। और इसे हम थोड़ा सा butter के साथ ना भुनेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं भुनना है। इस तरीके से उलट पलट कर हम मीडियम फ्लेम पर रखकर इसे थोड़ा सा सौटे करेंगे तो इसे खाने में और भी टेस्टी लगेगा। वैसे आप नहीं भुनना चाहते हैं तो ये स्टेप स्किप कर सकते हैं। तो देखिए मैंने paneer को थोड़ा सा सौटे कर लिया, हल्का ब्राउन कलर आ गया है, जिससे कि देखने में तो अच्छा लगेगा ही और खाने में ये और भी अमेजिंग लगेगा। तो सभी paneer को मैंने बोल में निकाल लिया है। अब हम ग्रेवी बनाने के लिए पैन में डालते हैं लगभग तीन टेबलस्पून तेल और साथ ही में इसमें butter भी डालेंगे, जिससे कि टेस्ट काफ़ी अच्छा आएगा। और यहाँ पे butter मेल्ट हो गया है तो इसमें हम डालते हैं खड़े मसाले, लौंग डाल देते हैं, दालचीनी डालेंगे, दो पीस खड़ी लाल मिर्च भी डाल देते हैं और तेल के साथ थोड़ा सा भुनेंगे जिससे कि इसका फ्लेवर और भी अच्छा आएगा। तो हमेशा खड़े मसालों को तेल के साथ थोड़ा सा भुनना चाहिए। और अब इसमें हम डालते हैं सौंफ, साथ में थोड़ा सा जीरा भी डाल देते हैं और दोनों को बिल्कुल अच्छे से सौटे करेंगे जब तक कि जीरा और सौंफ थोड़ा सा भुन ना जाए। तो थोड़ा सा भुनने के बाद अब इसमें हम डालते हैं खड़ा धनिया, जिसे मैंने थोड़ा सा क्रश कर लिया है। मतलब यहाँ पे धनिया जो है दरदरा होना चाहिए, इससे अलग ही फ्लेवर आता है। और इसे भी हम तेल के साथ थोड़ा सा भुनेंगे। धनिया को मैंने इस टाइम इसलिए डाला है क्योंकि धनिया बहुत जल्दी जल जाता है। तो हल्का सा भुनने के बाद अब इसमें हम डालते हैं बारीक कटे हुए प्याज। तो यहाँ पे लगभग मैंने अच्छी क्वांटिटी में दो कप प्याज लिए हैं और बिल्कुल फाइनली चॉप कर लिया है। और इसे भी हम butter और तेल के साथ ना बहुत अच्छे से भुनेंगे जब तक कि ये गोल्डन ब्राउन ना हो जाए, सॉफ्ट ना हो जाए। तो प्याज को भुनते हुए तीन से चार मिनट हो गया, आप देख रहे हैं बिल्कुल अच्छे से सॉफ्ट हो गया और काफ़ी अच्छा कलर भी आप देख रहे हैं इसका आया है। तो अब हम इसी समय इसमें हम डालते हैं चॉप किया हुआ अदरक और साथ ही में चॉप किया हुआ लहसुन भी डालते हैं। अगर आपके पास अदरक लहसुन फ्रेश नहीं है तो आप यहाँ पर जिंजर गार्लिक पेस्ट का भी यूज़ कर सकते हैं और इसे भी हम प्याज के साथ थोड़ा सा भुनेंगे ताकि इसका कच्चापन जो है निकल जाए। अब इसमें हम डालते हैं tomato puree. यहाँ पे मैंने चार मीडियम साइज के टमाटर को थोड़ा सा कुकर में बॉयल करके इसे ग्राइंड कर लिया है। वैसे आप यहाँ पे चाहें तो कच्चे टमाटर को भी ग्राइंड करके इसका puree बना सकते हैं। अब टमाटर को भी प्याज के साथ बिल्कुल अच्छे से भुनना है और इसे कंटिन्यूस चलाते रहिए, नहीं तो पैन के तले में मसाले चिपक जाएंगे। तो यहाँ पर थोड़ा सा भुनने के बाद अब इसमें हम सभी मसाले डालते हैं। तो यहाँ पे मैंने धनिया पाउडर लिया है, इसे डाल देते हैं। साथ में थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डालते हैं। ये कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर है जिससे कलर काफी अच्छा आता है। जीरा पाउडर भी इसमें हम ऐड करेंगे, ये भुना हुआ जीरा पाउडर है। और साथ में इसमें हम थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालेंगे, बहुत ज्यादा नहीं डालना है। और सभी मसालों को बिल्कुल अच्छे से मिक्स करेंगे और तब तक भुनेंगे जब तक कि मसालों में से तेल बिल्कुल अलग ना हो जाए। तो कंटिन्यूस चलाते हुए मसालों को बिल्कुल अच्छे से भुनेंगे। अक्सर रेस्टोरेंट्स में ऐसा ही होता है, मसालों की बहुत अच्छे से भुनाई होती है, तभी जो है टेस्ट बिल्कुल मार्केट जैसा आएगा। तो ये देखिए मसाले बिल्कुल अच्छे से भुन गए हैं, ये पैन को छोड़ दिया है, तो इसका मतलब है कि यहाँ पे मसालों को और नहीं भुनना है। अब इसमें हम डालते हैं प्याज, जिसे मैंने इस तरीके से मोटा कट किया और साथ ही में इसमें शिमला मिर्च भी डालेंगे। अब यहाँ पे प्याज और शिमला मिर्च को भी बहुत ज़्यादा नहीं भुनना है, ये हल्की क्रंची रहती है ना तो खाने में बहुत अच्छी लगती है। तो सिर्फ मसालों के साथ थोड़ा सा सौटे करने के बाद अब इसमें हम डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और फिर से हम सभी को बिल्कुल अच्छे से मिक्स करेंगे। तो यहाँ पे प्याज और शिमला मिर्च को थोड़ा सा भुन लिया है और ये देखने में इतना अच्छा लग रहा है, मसाले बिल्कुल अच्छे से कोट हो गए हैं। तो चलिए अब इसमें हम डालते हैं फ्राई किया हुआ paneer. तो फ्राई किए हुए paneer डालने के बाद बिल्कुल जेंटली मिक्स करेंगे। आहा, देख के मेरे मुंह में तो पानी आ रहा है, इतना टेस्टी लग रहा है, बिल्कुल मार्केट जैसा कलर लग रहा है इसका। लेकिन अभी आप देख रहे हैं कि काफ़ी थिक है, मसाले तो अच्छे से कोट हो गए हैं लेकिन ग्रेवी नहीं है। तो इसमें हम डालते हैं पानी। पानी डालकर फिर से अच्छे से मिक्स करेंगे। तो एक बार में ज़्यादा पानी नहीं ऐड करना है, थोड़ा थोड़ा करते हुए पानी ऐड करिए जितना आपको पतला या गाढ़ा ग्रेवी खाना पसंद है। तो थोड़ा सा पानी ऐड करने के बाद इसे बहुत ही जेंटली मिक्स करेंगे ताकि paneer के पीसेस टूटे नहीं। और यहाँ पर अभी भी ग्रेवी काफ़ी थिक है तो थोड़ा सा पानी हम फिर से ऐड करेंगे। तो यहाँ पे लगभग मैंने 400 से 500 एम एल पानी का यूज़ किया है और जैसे ही पानी डाल रहे हैं वैसे ही मसाले पानी को अब्जॉर्ब कर ले रहे हैं। और चलिए अब इसे हम ढक देते हैं और लगभग 3 से 4 मिनट तक मीडियम लो फ्लेम पर रखकर इसे हम कुक करेंगे। तो 3 मिनट हो गया, अब हम ढक्कन को खोलते हैं और ये देखिए बहुत ही परफेक्ट हमारी कढ़ाई पनीर बनके रेडी हो गई। लेकिन लास्ट में इसमें हम डालते हैं कसूरी मेथी, जो कि हर रेस्टोरेंट में डलती है, और साथ में इसमें हम गरम मसाला भी डालेंगे। तो कसूरी मेथी और गरम मसाला को लास्ट में डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर, जिससे कि इसका फ्लेवर और भी अच्छा आएगा। तो ये हमारी बहुत ही टेस्टी बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल कढ़ाई पनीर बनके रेडी हो गई है। अब इस टेस्टी सी paneer recipe को खाने के लिए रेस्टोरेंट जाने की ज़रूरत नहीं है, इसे आप घर में बहुत ही आसानी से बना सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी recipe अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और भी रेसिपीज़ आप यहाँ पे क्लिक करके देख सकते हैं।